दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Google Earth एप्लीकेशन से आप किसी भी जगह का distance को कैसे माप सकते हैं। लाइक दोस्तों, मान लीजिए अगर आप कोई भी घर का एरिया नापना चाहते हैं, चाहे मीटर में हो या फिर फीट में हो, या फिर दोस्तों किसी जगह का आप दूरी मापना चाहते हैं, किलोमीटर में हो, मीटर में हो, तो बहुत ही आसानी से दोस्तों आप इस एप्लीकेशन की मदद से माप सकते हैं। तो अगर दोस्तों आपने अभी तक Google Earth एप्लीकेशन को यूज़ नहीं किया है तो एक बार इसे आप यूज़ करके देख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल एप्लीकेशन है। इस एप्लीकेशन पर आप सिर्फ distance ही नहीं, बहुत ही ज़्यादा दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन पर नॉलेज मिलने वाला है। तो इस एप्लीकेशन के बारे में मैं दो से तीन वीडियो और बनाऊंगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी जगह का distance को माप सकते हैं, चाहे आपका कोई घर हो या फिर आपका कोई खेत हो या फिर आपका कोई बाउंड्री हो, या फिर दोस्तों आप कोई भी distance को मापना चाहते हैं तो आसानी से माप सकते हैं। चलिए जानते हैं कैसे। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में जो बेल नोटिफिकेशन है उसे भी प्रेस कर लीजिए। इससे क्या होगा कि इस चैनल पर जैसे ही मैं कोई नया टॉपिक पर वीडियो पोस्ट करूंगा तो इसकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर पहुंच सके। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि आप किसी भी जगह का distance को कैसे माप सकते हैं। सबसे पहले तो आपको Google Earth एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा। Google Earth एप्लीकेशन से रिलेटेड और भी आप इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं तो आप हमारे वेबसाइट पेज को फॉलो कर सकते हैं। आप क्या करेंगे, गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे, यहाँ से भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को। आपको गूगल सर्च में टाइप करना है AK Online support. आप देख सकते हैं फर्स्ट में ही आपको लिंक मिलेगा, इस पर आपको एक बार क्लिक करना होगा, आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बहुत सारे मिलेंगे और आप अपने डेली लाइफ में अप टू डेट रह सकते हैं, जो कि मैं यहाँ पे डेली आर्टिकल पोस्ट करता हूँ जिसमें आपको ढेर सारा इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है। अभी हम बात करते हैं कि आप कैसे किसी भी जगह का distance को कैसे माप सकते हैं। इसके लिए तो दोस्तों आप Google Earth एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी ये एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। तो एग्जैक्ट जहाँ पर मैं अभी जिस लोकेशन पे हूँ उस लोकेशन को मैं सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करके निकाल लेता हूँ और उसके बाद दोस्तों आपको बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी जगह का दूरी को कैसे माप सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं अभी जो हमारा करंट एड्रेस यानी करंट जो लोकेशन है अभी दिख रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं। और मैं जहाँ पर हूँ वहाँ पर अभी आप देख सकते हैं पानी स्टोर करने वाला एक गड्ढा टाइप का है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इसका distance नापूंगा, मतलब इसका जो भी स्क्वायर फीट होगा, जो भी इसका फीट में दूरी होगा, लंबाई चौड़ाई होगा, वो मैं सारा यहाँ पे आपको Google Earth एप्लीकेशन से माप करके दिखाऊंगा। और भी बहुत सारा इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा, तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि इसके बारे में उन्हें भी पता चले। तो यहाँ पर दोस्तों आप सबसे पहले समझिए कि आपका जो करंट लोकेशन होगा इस पर क्लिक करके आप निकाल सकते हैं। अगर आप थ्री डी व्यूज़ करना चाहते हैं तो आप थ्री डी व्यू पर क्लिक करेंगे, आपका जो यहाँ पे व्यू होगा वो बिल्कुल थ्री डी में आएगा। लेकिन आपको अच्छा से समझ में आएगा इसके लिए मैं अभी इसे टू डी कर लेता हूँ। और उसके बाद टू डी करने के टू डी करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आइकन्स दिए हुए हैं। तो ये आइकन्स क्या क्या है वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप distance को नाप सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों मान लीजिए ये जो यहाँ पे एरिया बना हुआ है इस टाइप का, इस एरिया को अगर हम चारों तरफ से नापेंगे तो इसका जो फीट होगा वो कितना होगा वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा। और आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपना घर हो, अपना खेत हो, अपना बाउंड्री हो, आसानी से नाप सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे इस आइकन पर क्लिक कीजिएगा। इस आइकन पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने एक बिंदु आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बिंदु आ गया है। अब दोस्तों उसे सेटिंग कर लीजिएगा कि आपको कहाँ से कहाँ नापना है। तो मान लीजिए दोस्तों इस कोना से हमें नापना है, तो सबसे पहले इस कोना में ले जाके आपको सेट करना है। और नीचे आप देख सकते हैं एड पॉइंट लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करने से पहले यहाँ पर देख सकते हैं एक distance ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं मीटर में है, किलोमीटर में है, या फिर इंचेस में है, या फिर फीट में है। तो अगर मुझे फीट में नापना है तो हम फीट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी ज़ीरो फीट बता रहा है। अब हम सिंपल क्या करेंगे, यहाँ जो एट पॉइंट है इस एट पॉइंट पर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद ये जो दूसरा कोना है वहाँ पर हम लेके जाएंगे और यहाँ पर हम इसे रोक देंगे। आप देख सकते हैं इस कोना से इस कोना अभी इकतीस फीट बता रहा है। अगर हम इसका पूरा कोना नापेंगे चारों कोना को, तो हमें यहाँ पे बता देगा कि ये कोना कितने फीट का है, यानी ये जो बना हुआ एरिया वो कितने फीट का है। इसके लिए सिंपल एट पॉइंट पर हम क्लिक करेंगे, ये यहाँ पे प्लस होगा। आप देख सकते हैं फिर से हम इस पॉइंट पे आ चुके हैं और यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, इसमें फिर से एट पॉइंट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस पॉइंट पर फिर से हम यहाँ पर आ जाएंगे और यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, एट पॉइंट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर भी हम जाएंगे और जो हमारा लास्ट जो शुरुआती पॉइंट था वहाँ पर जाके फिर हम इसे क्लोज़ कर देंगे। तो जैसे दोस्तों हम यहाँ पे क्लोज़ करते हैं तो आप देख सकते हैं जो हमारा एरिया है इकहत्तर मीटर स्क्वायर का है और जो इसमें फीट है वो 111 फीट का है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों 111 फीट में ये हमारा जो भी एरिया था कुछ इस प्रकार से हम आसानी से इसे माप सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आपको लगता है कि आप इसे और कहीं नापें, दूरी नापें, तो वो भी कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। सिर्फ दोस्तों आपको पॉइंट को सेट करना होता है। तो मान लीजिए दोस्तों हमें यहाँ पे एक एरिया को नापना है कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक कितना दूरी होगा। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस वाले पॉइंट पर हम क्लिक करेंगे और ये जो पॉइंट है उसे हम सेट करेंगे। मान लीजिए हमें नापना है दोस्तों यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। तो चलिए हम सबसे पहले फर्स्ट वाले पॉइंट पर जाते हैं और उसके बाद हम यहाँ पे नापेंगे किलोमीटर में। तो किलोमीटर वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद एट पॉइंट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे ये फिक्स हो गया। अब उसके बाद कुछ इस प्रकार से आप जा सकते हैं। उसके बाद जितना दूर आपको नापना है, मान लीजिए यहाँ तक हमें नापना है तो हम इस पर ऐड करेंगे। जैसे हम ऐड करेंगे आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे बता रहा है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स किलोमीटर। अगर यहाँ से और दूरी नापना है तो इस तरह करके आप आगे जा सकते हैं, कुछ इस प्रकार से आप नाप सकते हैं। तो अगर दोस्तों आपका कोई भी एरिया है, कोई बाउंड्री है, कोई घर का एरिया है, उसे आपको नापना है तो बहुत ही आसानी से दोस्तों आप ऐसे जो है इसको सेट कर सकते हैं इस पॉइंट को और उस एरिया को आप नाप सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने क्लोज़ किया।
ये जो एरिया है जो आप देख सकते हैं, जो यहाँ पे दिख रहा है, जो मार्क किया हुआ है, टोटल 0.29 किलोमीटर का एरिया है। और आप एरिया जो देख सकते हैं यहाँ पे 4502 मीटर स्क्वायर का है। तो बहुत ही आसानी से दोस्तों आप Google Earth एप्लीकेशन को यूज़ करके कोई भी जगह का एरिया को आप नाप सकते हैं और ये बहुत ही काम का एप्लीकेशन है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया है कि कैसे दोस्तों आप गूगल मैप जो एप्लीकेशन है, Google Earth एप्लीकेशन की सहायता से आप कैसे किसी भी जगह को नाप सकते हैं। अगर आपको इस एप्लीकेशन से रिलेटेड और भी वीडियोस चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, आपको और भी वीडियो दूंगा जिसमें बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव आपको वहां से इन्फॉर्मेशन दूंगा। अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही दोस्तों इस वेबसाइट पेज को विजिट करना ना भूलें, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप जा कर के एक बार रीड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको यहां से जो भी इन्फॉर्मेशन दिया गया है आपको पसंद आएंगे और ऐप को भी आप वहां से इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, thanks for watching this video.